गुड इबनिंग टू ओल आज इस वीडियो में हम बात करेंगे बरतमान भारती समाज येवं प्रारंबिक सिक्षा 2020 का पेपर जो आज हुआ है आपका इसको हम फुली डिस्क्राइब करेंगे क्या आपके आंसर हैं किस तरह से आपको अटेम्ट करना है और आप यहाँ पर कि कॉंटेट्ट्व कोश्चन आप आसानी से कर ले जातें जो किसलेबस्ट इसक्राइब को मिले हैं चली तो हम यहाँ पर देखते हैं किस तरह का पेपर आया था और क्या आपको आप्सन वहाँ पर आप्ट करना था चली हम बात करतेंगे बीटिस सेमस्टर 2020 प्र अप्रतम प बहां से आपको 25 questions यहाँ पर मिले हैं, कोई changes नहीं है, same to same है, तो हमें आपर discuss करते हैं, कौन सी question को कौन सा answer आपका यहाँ पर है, चलिए हम बात करते हैं यहाँ पर, पहला प्रस्ण है आपका, हमें उस सिक्षा के यावल सकता है, जिसके द्वारा चरित्र का निर्माड होता है, मस्तिस की सक्ति वड़ती है, बुद्धी का विकास होता है, और मनुस अपने पहरोपर खड़ा हो सकता है, यह कथन है यहाँ स्वामी बिविकानिंद का, तो यहाँ पर तीसरा option आपका correct है, अगला प्रस्ण है आपका, जन संक्या सिक्षा का मूल सहयोगी संगठन है, तो जन संक्या सिक्षा का मूल संगठन है, आपका सहयोगी यहाँ इसको, यहाँ इसके द्वारा इसको associate हम करते हैं, ठीक है, अगला तीसरा प्रस्ण है आपका दिवास अपन के लिखे कौन है, तो दिवास अपन डेड्रीम आपकी गीजु भाई बदेका के दवारे लिखे गई यहां पर दूसरा option आपका correct है तीसरा प्रेस नहीं आपका पाली भासा सिख्छा का माध् diez्ए प्रजिक लिवारे इवारे में बताए गया था तो बहां च्छेटे कुश्यन की हम बात करते हैं आपका सची सिक्षा बहे हैं जो ब्यक्ति के अंदर से प्रस्पूटित होती है यह अंतर नहीं सकतियों की अभिव्यक्ति है यह आपका फिरुवेल का गतन है यहाँ पर तोड़ा डेफिनिशन को इन्हों ने घुमा दिया है फिरुवे हैं यहाँ यहाँ पर केंडरगाटन से अभी प्रहा है किंडरगाटन का मीनिंग होता है यहाँ पर बाल उधान जो कि द्fahrवेल के द्वारा दी गई है नमा प्रस्थना आपका गिजु भाई सिख्छा को मानते थे तो हाकर तीसरा आप्सन करेक्ट है आपका दसवे प्रेस्ट की हम बात करते हैं महिला समाक्या योजना कब से लाग हुई तो महिला समाक्या योजना 1989 सी प्रारम हुई तो यहाँ पर आपका चौता ओप्सिन करेक्ट है अब हमें आपर बात कर ले थे हैं 11 कोश्टन की मूल भे है जो मानब इच्छाओं की तुष्टी कर सकें तो इसका ओप्सिन आपका चौता करेक्ट है अर्बन जो आपको बुक्सेर की गई थी पीडिया बा पहला ओप्सिन करेक्ट है आपका भारती संभिधान की किस अनुच्छे के अंतरगत 6-14 बर्स तक के बालकों को अनिबारे निशुल सिक्षा का प्राप्त अधिकार है तो यहाँ पर अनुच्छे 21 का 21 आए पहला ओप्सिन करेक्ट है आपका चौदमा प्रस्णा आपका कुद्यस है आत्मान भूति पहला ओप्सिन आपके करेक्ट होगा अगर आपके दोनों अप्सिन दिये होते हैं आत्मा भी व्यक्ति और आत्मान व्यक्ति दोनों दिये हैं यहाँ पर अगर अगर यहाँ ठीक होते हैं लेकिन अगर यहाँ पर अलग लग दिये हैं तो पहला option correct आपका यहाँ पर है ओके आप हम बात करते हैं बेरी सौट वाला जो पोर्शन आया है वो भी आपका एजी पोर्शन आया है उसको हम डिसकस कर लेते हैं आपर सोलबा परसन है आपका बौध कालीन सिक्षा के दो पिर्मुक केंद्रों के नाम बताईए तो यहाँ पर आपको किबल दो नाम लेखने हैं नालंदा तक्षिला ठीक है यह आपके बौध कालीन सिक्षा के केंद्र है बिक्रम सिला सत्रमा परसन है आपका मूल परक सिक्षा के उद्दिश्ट बताईए मूल बरक सिक्षा बालों को क्यों देते हैं सामाजिक विकाज सांस्कृतिक विकाज नैतिक विकाज चरित निर्माट उस बालों के अंदर डबलप हो अगला प्रस्ण है आपका अठार्मा भारती सिक्षा का महाधिकार पत्र किसे कहा जाता है तो सिक्षा का प्रमुक संस्कार है जब बालक गुरुकुल में प्रिवेश लेता था बालक को गुरु के पास ले जाया जाता था उपनयन का मतलब यही है गुरु के पास ले जाना गुरुकुल में प्रिवेश कराना तो इसमें क्या होता था जब बालक प्रारंबिक सिक्षा म में प्रविस लेता था तो इस संसकार को हैं गुरूकुल में क्रवेस के समय होने बाले संसकार HAS के बाल बालक डिए अनाम से जाना जाता था उपने संसिकार भ्रहम अगला पृस्द में आपका राष्ट्री बालष्रम नीती कप घोषित की गई श्क्षा का निसे अंदर व्हां त मैं काले कि ध्या दीया गया धारह्फ 15 में पिलेटो की कोई पिर्मुक रचना बताए तो प्लेटो किदा रिपबलिक, क्राइटो, ठीक है, यह आपकी पिर्मुक रचनाएं हैं, दलोज, अगली वह हम बात कर लेते हैं, कस्तूरवा गांधी बालिका, विद्ध्याले की इस्तापना के दो उद्धिस लिखिए, तो कस्तूरवा गांधी बालिका, विद्ध्याले बहीं रहते थी, जो गरीब चात्राएं हैं, बीपेल वाली, उन सभी चात्राओं को सिक्षा के समान अपसर उपलब्द कराना, अगला प्रसने आपका सिक्षा की एक परिभासा लिखिए, तो यहाँ पर सिक्षा की परिभासा लिख देनी हैं, किसी के एकॉर्डिंग लिख परिभासा लिख देनी हैं, बालक से क्या समझते हैं, ड्रॉप आउट का मतलब यहाँ कोई बालक के प्रैमरी स्कुल में एड्मिसन लेता बीच में ही अपनी पड़ाई छोड़ देता है, तो उसको हम कहते हैं, ड्राप आउट बालक, राष्टिये भारती राष्टी कांग दौर्ण हो जाएगा, आपका भारती राष्टी कांगरिस के द्वारा किये गए थे, परिया बालक संरक्षण के दो पाएं, यहाँ पर आपको लिखना है, आधिक से अधिक के हरे पेल लगाना है, नदीय को जलको स्वच बनाना है, पर दूसरा कम करना है, तो यहाँ पर आ कर लेते हैं, मरिया मांटे सरी की सिक्षा पदेते की विसेस्ता है, तो यहाँ पर मरिया मांटे सरी की सिक्षा पदेते की विसेस्ता है लिकनी है, करमेंद्रियों के आधार पर दें, गानेंद्रियों के आधार पर दें, गानेंद्रियों को यहाँ पर ट्रेंट किया जाता बाल के इन्नेट पावर को डबलप किया जाता था उसकी रूचियों का ध्यान रखा जाता था ठीक है तो यह बाल के अंदरे सिक्षा थी आपकी ठीक है परार्म एक सिक्षा की प्रुमुक्स चुनोती हैं आपका बाल स्रम हो जाएगा अभी बाब को करभिया हो जाएगा दोस किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जाता था सिक्षा मठोबा बिहारों में होती थी इस तरह से आपको यहां पर उसकी गुड़ लिख देने हैं तिक हैं अगला सिक्षा के प्रभावी कारे के रूम में राज की प्रिमुक कारे को लिखे हैं सिक्षा की विवस्ता करना और जो आदर सबाग प्रिकरती बाद के सैक्षे को देश्यों का तो लादमक अध्यन कीजिए यह आपको वीडियो कल मौने में ही डाली गई थी तो इसको आप अच्छे सिकार आए होंगे सिक्षा का ब्यापक अर्थ गया है सिक्षा का ब्यापक अर्थ है जर्म से लिगे मिरित्य आपको सांती निकितन की इस रापना के उध्यस क्या थे ठीक है तो यहाँ पर यह आपकी बेरी सॉर्ट कोस्चिन इनमें आपको आदा अधा पीज लिखना था मिर्दा परदन को रोकने के लिए पिरमक उपाए तो मिर्दा परदन के पिरमक उपाए भी आप लिग दिये हो होंगे सिक्षा पर टिप पड़े मातमा गांदी की जो सिक्षा है बुनियादी शीक्षा थी बेसिक सिक्षा थी या ब रदा सिक्षा थी इसके बारे में आपको लिखना था तो आप देखा पर आपका easy था छी सम्में करके आये हैं तो यहां पर आप बताएंगे आप